हेलो दोस्तों दोस्तों मैं आप सभी का अपने YouTube channel law with twins में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज की इस वीडियो में हम socialism को अच्छे से समझेंगे। स्टूडेंट्स, अगर आप sociology के स्टूडेंट हैं तो टॉपिक बड़ा ही महत्वपूर्ण आपके लिए होने वाला है। वहीं पे अगर आप political science के स्टूडेंट हैं, राजनीतिक विज्ञान के, तो भी ये टॉपिक बड़ा ही महत्वपूर्ण होने वाला है। और अगर आप जनरली socialism को समझना चाहते हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत के संविधान के रिगार्डिंग इसको समझना चाहते हैं, तो भी आप इसको समझ सकते हैं, आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है मेरे दोस्तों। तो आइए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन के साथ टॉपिक की शुरुआत करते हैं। अगर मैं इस टॉपिक की इंट्रोडक्शन की बात करूं तो socialism is basically an ideology. क्या है ये बच्चों? ये एक आइडियोलॉजी है। आइडियोलॉजी का मतलब क्या है कि एक आइडिया है, एक एक डॉक्ट्रिन है, एक डॉक्ट्रिन है। जैसे secularism is ideology, communalism is ideology, communist communism is communism is ideology. वैसे socialism भी क्या है, एक आइडियोलॉजी है, एक थिंकिंग है, एक विचारधारा है, जिसके अनुसार जिसके अनुसार क्या होता है, गवर्नमेंट का गवर्नमेंट का ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल होना चाहिए over the means of production. Means of production क्या बोला मैंने आपको कि ये जो बेसिकली socialism है, it is that ideology according to which the government must have the more and more control over the means of production. The government must have a control over the individuals. ये इस इस आइडियोलॉजी के अनुसार क्या होता है, individual is not a supreme, individual is not a supreme but society supreme. Society बोलो या स्टेट बोलो, sociology पढ़ रहे हैं तो सोसाइटी वर्ड यूज करना है, अगर political science पढ़ रहे हैं तो स्टेट वर्ड यूज कर सकते हैं, स्टेट इज सुप्रीम। तो बच्चों बेसिकली बोलना क्या चाहता है, जो socialism है वो ये बोलता है कि socialism का मतलब है एक ऐसी आइडियोलॉजी से, ऐसी डॉक्ट्रिन से, ऐसी फिलोसफी से जिसके अनुसार जो स्टेट है, जो सोसाइटी है वो सुप्रीम है, उसका वेलफेयर ऊपर रखा जाएगा, सोसाइटी को हमेशा ऊपर रखा जाएगा, उसको महत्व दिया जाएगा, ना कि इंडिविजुअल्स को। सभी इंडिविजुअल सोसाइटी के लिए बिल्कुल इक्वल हैं, ऑल इंडिविजुअल्स आर इक्वल. सभी इंडिविजुअल जो हैं वो सोसाइटी के लिए इक्वल हैं, सभी में इक्वल पैसे की पैसे का को बांटना चाहिए हमें, और प्राइवेट ओनरशिप को ख़त्म करना है। किसको ख़त्म करना है? प्राइवेट ओनरशिप को। प्राइवेट ओनरशिप का मतलब क्या है बच्चों?
जैसे capitalism में क्या होता है, capitalism मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। कैपिटलिस्ट का मतलब होता है कि प्राइवेट इंडिविजुअल्स का ज़्यादा ओनरशिप होती है, प्रॉपर्टी जो स्टेट के पास होती है उसमें प्राइवेट इंडिविजुअल्स अपनी ओनरशिप स्टैब्लिश कर सकते हैं। पर socialism इस कैपिटल, capitalism के अगेंस्ट है और प्राइवेट ओनरशिप के अगेंस्ट है। ये बोलता है पब्लिक ओनरशिप होनी चाहिए, पब्लिक ओनरशिप होनी चाहिए, अर्थात स्टेट की ओनरशिप होनी चाहिए सभी चीज़ों के ऊपर, सोसाइटी की ओनरशिप होनी चाहिए, इंडिविजुअल्स को कोई महत्व ये नहीं देता। कौन? socialism. बच्चों ये सारी बातें आप इंट्रोडक्शन में लिखकर आओगे। जो ये बता रहा हूँ मैं कि एक आइडियोलॉजी है जिसके अनुसार गवर्नमेंट सुप्रीम है, गवर्नमेंट का मीन्स ऑफ प्रोडक्शन मतलब सोसाइटी में, स्टेट में जो भी चीज़ें उत्पादित हो रही हैं, जो भी प्रोडक्शन हो रहा है, जो भी डेवलपमेंट हो रही है, उसमें गवर्नमेंट का पूरा हाथ होना चाहिए, गवर्नमेंट का कंट्रोल होना चाहिए। हॉस्पिटल, एजुकेशन, हेल्थ फैसिलिटी सारी गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंडर होनी चाहिए। यही socialism बोलता है। इसका मतलब होता है इंडिविजुअल सुप्रीम नहीं है, स्टेट सुप्रीम है। स्टेट का वेलफेयर ऊपर देखा जाएगा, सोसाइटी का वेलफेयर ऊपर देखा जाएगा। इसका मतलब है प्राइवेट ओनरशिप को खत्म कर देना हमने, हमने पब्लिक ओनरशिप को ऊपर लेकर आना है। ये सारी बातें आप किसमें लिखोगे? इंट्रोडक्शन में। आगे आप लिखोगे कि प्लेटो और रूसो ये दोनों पर्सन ऐसे थे जो socialism के बहुत एडवोकेट, बहुत बड़े एडवोकेट, एडवोकेट करने वाले थे इस कंसेप्ट को, अर्थात इस एडवो-, इस कंसेप्ट की वो एडवोकेसी करते थे, इसको मानते थे, इसके वो एक तरह से सपोर्टर्स थे। किसके? socialism के। कार्ल मार्क्स की बात करूं, कार्ल मार्क्स ने कंसेप्ट दिया कम्युनिज्म का, और ये कम्युनिज्म कंसेप्ट जो है बाद में कम्युनिज्म कंसेप्ट से कहने के निकल के socialism भी आया हुआ है। आप मेरी बात को याद रखना, कार्ल मार्क्स ने कम्युनिज्म का कंसेप्ट दिया था और कम्युनिज्म से निकल के बाद में कहेंगे socialism भी आया हुआ है। However they are, they both are different, दोनों बिल्कुल सेम नहीं है, डिफरेंट है, पर हाँ कम्युनिज्म से काफ़ी हद तक socialism आपस में मिलता है। तो ये सारी बातें आप इंट्रोडक्शन में लिखोगे। अब शुरू करेंगे हम कि मीनिंग क्या है socialism का। तो स्टूडेंट्स आपको इंट्रोडक्शन पढ़ने के बाद ये तो पता चल गया होगा कि ideologies वेरियस प्रकार की हो सकती हैं, डिफरेंट टाइप्स की हो सकती हैं, जैसे कम्युनलिज्म, socialism, सेकुलरिज्म, कम्युनिज्म, बहुत सी ideologies हो सकती हैं। तो जो हमारी socialism आइडियोलॉजी है वो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को ज़्यादा पावर दे रही है, गवर्नमेंट को पावर दे रही है कि वो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर अपना कंट्रोल इस्टेब्लिश करे। वो जो भी फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, चाहे वो एजुकेशन सर्विसेज हो, चाहे वो हेल्थ सर्विसेज हो, चाहे वो हॉस्पिटल हो, चाहे जो मर्जी हो, उन सभी पे गवर्नमेंट का कंट्रोल हो कहीं ना कहीं। ये तो socialism है, ये तो हमें पता चल गया। अब हम अगर इसके मीनिंग की बात करें बच्चों, तो socialism का सिंपल सा मतलब यही है, it is that ideology according to which the government must have a control over the means of production. Government is supreme, government must have and individuals not free. जो इंडिविजुअल्स लोग हैं they are not free, they have to work according to government, they are not, they are, they are not under liberty to do anything, the jobs will be given to them by the government. यही मतलब हुआ इसका। तो क्या लिखा हुआ है, What is socialism? It is a political और इकोनॉमिक सिस्टम। ये एक पॉलिटिकल या इकोनॉमिक सिस्टम है in which the means of production, that is very very relevant term, ये आपने याद रखनी है, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन टर्म बड़ी महत्वपूर्ण है। In which the means of production are controlled by government. जब भी प्रोडक्शन उत्पादनों के साथ उत्पाद उत्पादन के साधनों के ऊपर मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर गवर्नमेंट का स्वामित्व होता है, गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है, उसी को क्या बोला जाता है बच्चों? socialism बोला जाता है। इसमें इंडिविजुअल सुप्रीम नहीं होता, इसमें कौन सुप्रीम होता है? स्टेट, गवर्नमेंट सुप्रीम होती है। गवर्नमेंट अपने अनुसार रूल्स बनाती है, इंडिविजुअल लिबर्टी इंडिविजुअल के पास नहीं होती कि वो कुछ भी काम कर सके, गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है सारा का सारा। डेफिनेशन भी इसकी कुछ दी गई है, डेफिनेशन भी देख लेते हैं। बर्नार्ड शॉ, जो बर्नार्ड शॉ है, B E R N A R D, Bernard Shaw, वो क्या बोलते हैं? Socialism means equality of income and nothing else. Simple बात बोली उन्होंने। socialism का मतलब है इनकम की इक्वलिटी होना। जब सभी लोगों की इनकम इक्वल हो जाएगी तो socialism आ गया। और इक्वल इनकम कब होगी? जब गवर्नमेंट का कंट्रोल होगा। अगर इंडिविजुअल के पास राइट हुआ, वो जैसे मर्जी जो मर्जी करे, तो इंडिविजुअल जो एक बार इन्वेस्ट करेगा ज़्यादा पैसा कमाएगा और इन्वेस्ट करेगा और ज़्यादा पैसा कमाएगा, एक बंदा तो बहुत ही अमीर हो जाएगा, बहुत ही रिच हो जाएगा। इक्वलिटी तो होगी नहीं, गरीब रह जाएगा, अमीर हो जाएगा। पर जब गवर्नमेंट के पास में कंट्रोल हुआ, गवर्नमेंट सभी में इक्वल बांटेगी, तो इक्वल अपने आप हो जाएगी इनकम। तो socialism का मतलब है इनकम की इक्वलिटी होना, इसके अलावा कुछ इसका मतलब नहीं है। रूसल क्या बोलती है? Socialism is the advocacy of communal ownership of land and capital. यहाँ पे कॉमन होगा बच्चों, ये कॉमन लिखो, यहाँ पे कॉमन क्या लिखा हुआ है कि जब socialism का मतलब है जब भूमि के ऊपर या पैसे के ऊपर, पूंजी के ऊपर, संपत्ति के ऊपर, कैपिटल के ऊपर सभी का इक्वल हक होता है, तो उसको हम कॉमन, उसको हम socialism बोलते हैं। तो socialism यही तो होता है, सभी को इक्वल इक्वल राइट्स मिलते हैं, सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिलती है, गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है, तो इक्वलिटी अपने आप आ जाएगी। जब इक्वलिटी आएगी तो socialism आ गया। जीडीएच कोल क्या बोलते हैं? Socialism means the common ownership. Common मतलब सभी लोगों की ओनरशिप है प्रॉपर्टी के ऊपर, कोई एक इंडिविजुअल ओनर नहीं है, स्टेट ओनर है basically. The use of all vital instrument of production, जितने भी इंस्ट्रूमेंट ऑफ प्रोडक्शन है सभी का, सभी उस उनके ऊपर सभी की कॉमन ओनरशिप है, किसी की स्पेशल ओनरशिप नहीं है। और हर्बर्ट ब्लेंड क्या बोलते हैं? ब्लेंड है B L E N D, Blend लिखा हुआ है, Blend B L E N D, Herbert Blends. ये क्या बोलते हैं? Socialism is the common holding of the means of production. जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, उत्पादन के साधन, उनके ऊपर जब सभी का कॉमन होल्ड होगा, मतलब गवर्नमेंट के पास पावर होगी तभी तो सभी के पास कॉमन होल्ड होगा। जब गवर्नमेंट की हाथों प्रॉपर्टी है, गवर्नमेंट सभी को इक्वलिटी लाने के लिए distribution equal of equal distribution of income कर रही है, तो कॉमन होल्ड हो जाएगा सभी का उस प्रॉपर्टी के ऊपर। जब कॉमन होल्ड होगा तो उसे मा-, उसे मान जाएगा कम्युनलिज्म, सॉरी socialism. तो बच्चों socialism की डेफिनेशंस पढ़ के, मीनिंग पढ़ के एक बात तो पता चल गई कि ये कहीं ना कहीं प्राइवेट ओनरशिप के अगेंस्ट है, कहीं ना कहीं प्राइवेट ओनरशिप के अगेंस्ट है। ये पब्लिक ओनरशिप के ऊपर फोकस करता है, गवर्नमेंट ओनरशिप के ऊपर फोकस करता है। कहीं ना कहीं ये जो है ये इंडिविजुअल की लिबर्टी को कर्टेल कर रहा है और गवर्नमेंट को पावर दे रहा है कि वो हर चीज़ के ऊपर कंट्रोल अपना करे। अब हमारे देश में क्या है बच्चों, हमारे देश में गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल भी हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, प्राइवेट स्कूल्स भी हैं, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, प्राइवेट भी हैं। हमारे देश में ब्लेंड मिक्स्ड इकोनॉमी है, socialism भी है और capitalism भी है। लेकिन अगर socialism हो तो socialism के टाइम में पता क्या होगा, सारे हॉस्पिटल गवर्नमेंट, सारी एजुकेशन पॉलिसीज गवर्नमेंट, कंपटीशन होगा ही नहीं किसी प्रकार का। लोग, लोगों के पास बहुत सारे जो है वो, वो नहीं होंगे, अ, अ, अल्टरनेटिव नहीं होंगे, नहीं मैं यहाँ नहीं पढ़ूंगा, मैं यहाँ पढ़ूंगा, यहाँ अच्छा नहीं है, यहाँ और बढ़िया मैं वहाँ पढ़ूंगा, कोई अल्टरनेटिव नहीं होगा। एक ही हमारे पास ऑप्शन होगा, हमें वहीं जाना पड़ेगा। socialism के अनुसार, socialism के अनुसार गवर्नमेंट सुप्रीम, गवर्नमेंट का control, government powerful, means of production पे गवर्नमेंट का कंट्रोल, इंडिविजुअल की लिबर्टी खत्म। वो अपनी मर्जी से कोई स्कूल नहीं स्टैब्लिश कर सकता, कोई कॉलेज नहीं स्टैब्लिश कर सकता, कोई इंस्टीट्यूशन नहीं चला सकता। This is basically the socialism. I hope आपको समझ आ रहा होगा। अब हम आगे socialism के कुछ मेन इसेंशियल फीचर्स पढ़ लेते हैं। फीचर्स पढ़ने से पहले इसका ओरिजिन जान लेते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब अगर मैं ओरिजिन की बात करूं कि ये socialism सिस्टम ओरिजिन कैसे हुआ, तो इसका ओरिजिन हमें समझ तब आएगा जब हम capitalism के बारे में जानेंगे। देखो, एक capitalism भी आइडियोलॉजी है, इसे हम अलग वीडियो में कवर करेंगे। capitalism का मतलब होता है कि let the individuals be free in respect of various economic matter. जो इंडिविजुअल है, जो ह्यूमन बीइंग है, उनको बिल्कुल फ्री रहने दो। capitalism में क्या होता है कि इंडिविजुअल्स को पूरी फ्री दे दो, प्राइवेट ओनरशिप दे दो, इंडिविजुअल्स खुद अपने हिसाब से प्राइवेट स्कूल्स खोलें, हॉस्पिटल्स खोलें, वो अपने हिसाब से अपने बिजनेस को बढ़ाएं, उनकी इनकम के ऊपर कोई रुकावट ना हो, कोई कंट्रोल ना हो। ये capitalism है। तो जब capitalism फैल रहा था और इस capitalism की वजह से अमीर अमीर होता जा रहा था, वहीं पे गरीब गरीब होता जा रहा था, तो वहाँ पर फिर socialism निकल के सामने आया। socialism क्या होता है? सभी में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ होना चाहिए, सभी को इक्वल नौकरियां मिलनी चाहिए, कोई ज़्यादा अमीर ना हो, कोई ज़्यादा गरीब ना हो। तो capitalism के अगेंस्ट ही socialism निकल के सामने आया। आपने ये बात याद रखनी है। प्लेटो जो हमारे स्कॉलर हैं, प्लेटो की जो बुक रिपब्लिक है, उसमें उन्होंने इसके बारे में, किसके बारे में, socialism के बारे में अच्छे से बताया हुआ है। वहाँ इसका जिक्र बहुत अच्छा देखने को मिलता है हमें। और साथ में जो socialism था it is basically political movement lies in the industrial revolution. Industrial changes जो आ रहे थे, रेवोल्यूशन जो हो रहे थे, उसमें socialism भी एक प्रकार का इंडस्ट्रियल चेंज ही था। आई होप आपको ओरिजिन समझ आ गया होगा। ओरिजिन में मेन बात है capitalism की वजह से ही आया। capitalism नहीं होता तो socialism कभी नहीं आता। capitalism था इसलिए समाजवाद आया, पूंजीवाद था इसलिए समाजवाद आया। I hope आपको समझ आ रहा होगा। बच्चों आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको लेक्चर अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज़ लाइक अभी कर दें। अगर आपको हमारे लेक्चर हेल्पफुल होते हैं तो आप हमारे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम नंबर नाइन ए पेटीएम नंबर पे आप हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। मैंने दो नंबर यहाँ पे लिख दिए हैं, दोनों दोनों नंबर हमारे पेटीएम, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम पे अवेलेबल हैं। आप इसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं हमारे हौसला अफजाई के लिए। हम आपके लिए और लेक्चर्स लेकर आएँ। और साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अभी लाइक कर दें। आपका एक लाइक हमारे चैनल चैनल को, हमारे हौसले को बढ़ाता है। हम तभी आपके लिए और वीडियोज़ लेकर आते हैं। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे Telegram page law with twins को ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमारे Instagram page law with twins को जरूर सब्सक्राइब करें। हमारी अपनी एप्लीकेशन बन गई है law with twins के नाम से, उसको प्ले प्ले स्टोर में जाके जरूर इंस्टॉल करें। अब आगे आती है फीचर्स क्या क्या हैं, main Features क्या क्या हैं socialism की। socialism की बात की जाती है तो इसकी मेन main Features क्या क्या हैं। तो सबसे पहले फीचर्स है emphasize on society. Socialism is that system, it is that ideology, it is that principle which emphasized on the society. Society के ऊपर फोकस करता है, इंडिविजुअल के ऊपर फोकस नहीं करता। इंडिविजुअल के ऊपर फोकस करने वाला था capitalism, वो इंडिविजुअल को ऊपर मानता था, पर socialism सोसाइटी को ऊपर मानता है, स्टेट को ऊपर मानता है। आपने स्टेट वर्ड यूज़ करना है, सोसाइटी वर्ड यूज़ करना है, ये डिपेंड करता है कि आप political science में लिख रहे हैं या आप sociology में लिख रहे हैं। sociology में सोसाइटी यूज़ कर रहे हैं ना, वैसे आप political science में स्टेट वर्ड यूज़ कर लेना। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट socialism की ये है कि ये स्टेट को महत्व देता है, सोसाइटी को महत्व देता है। स्टेट मतलब पूरे जो स्टेट के लोग हैं उनकी इंपॉर्टेंस को महत्व देता है। एलिमिनेशन ऑफ capitalism, तो दूसरा जो फीचर है socialism की वो ये है कि socialism capitalism को एलिमिनेट करना चाहता है, ख़त्म करना चाहता है। capitalism क्या था? capitalism ऐसी व्यवस्था होती है जिसमें इंडिविजुअल्स ज़्यादा पावरफुल होते हैं, प्राइवेटाइजेशन ज़्यादा होता है, इंडिविजुअल्स की प्राइवेट ओनरशिप ज़्यादा स्टैब्लिश होती है, अमीर अमीर होता है, गरीब गरीब हो जाता है। ऐसा सिस्टम के अगेंस्ट उसको एलिमिनेट करने के लिए socialism आया हुआ है। ये बातें आप सारी बीच में एक्सप्लेनेशन में लिख सकते हो। तीसरा है एलिमिनेशन ऑफ कंपटीशन। बच्चों बड़ा ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। capitalism में क्या होता है, सभी इंडिविजुअल्स फ्री हैं, वो अपनी मार्केट स्टैब्लिश करें, अपनी कंपनीज लगाएं, इंडस्ट्रीज लगाएं, और जब बहुत सारी इंडस्ट्रीज लग जाती हैं तो उनमें कंपटीशन शुरू हो जाता है। एक इंडस्ट्री प्राइस कम करती है, दूसरा और कम कर देती है, लोगों को इसका बेनिफिट मिलता है। तो ये देखो आप कि capitalism में कंपटीशन बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा, पर socialism में ऐसा नहीं होता। socialism में गवर्नमेंट की अपनी अपनी गवर्नमेंट जो होती है उसकी अपना प्रभुसत्ता होती है, अपनी उसकी सॉवरेनिटी होती है, अपना कंट्रोल होता है इस्टेब्लिशमेंट्स के ऊपर, और वो खुद इस्टेब्लिश करती है। और बहुत सारी इस्टेब्लिशमेंट्स नहीं होती हैं, केवल गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंदर कुछ इस्टेब्लिशमेंट्स होती हैं। तो कंपटीशन कैसा होगा? अगर मान लो जो गवर्नमेंट है वो एक कंपनी खोल रही है, दूसरी कंपनी खोल रही है, कंपटीशन होगा ही नहीं। आप यहाँ जो वहाँ जो सामान आपको बिल्कुल बराबर रेट का मिलेगा, कोई अलग नहीं मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट ही ऑन कर रही है उसको, इंडिविजुअल थोड़ा ऑन कर रहे हैं। capitalism में क्या होता है, बहुत सारी कंपनीज होती हैं और उनके बीच कंपटीशन पाया जाता है। तो socialism की ये विशेषता है कि इसमें कंपटीशन एलिमिनेट हो जाता है, इसमें मोनोपोली स्टैब्लिश होती है। किसकी मोनोपोली? किसकी मोनोपोली? गवर्नमेंट की। गवर्नमेंट मोनोपोली मतलब एकात्मक एकाधिकार होता है गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट ही की इस्टेब्लिशमेंट्स होती हैं, उसके बाद आप कहीं जा नहीं सकते, आपके पास अल्टरनेटिव ऑप्शन नहीं होगा, जो गवर्नमेंट दे रही है आपको वही लेना पड़ेगा। ये ड्रॉबैक भी है कहीं ना कहीं socialism का, आगे पढ़ेंगे हम जब एडवांटेज डिसएडवांटेज पढ़ेंगे। फिर आप ध्यान से देखिए। आगे प्रिंसिपल ऑफ इक्वलिटी। तो जो socialism है वो इक्वलिटी के प्रिंसिपल के ऊपर बेस है। इसका ये मानना है कि सोसाइटी में सभी लोग इक्वल हैं, सभी को इक्वल महत्व देना चाहिए, रिच पुअर जो है वो सभी को इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ होना चाहिए, इक्वलिटी सभी में हो, ऐसा ना हो कि रिच रिच बन जाए और पुअर पुअर रह जाए, ऐसा ना हो, ये भी इसकी विशेषता है। एलिमिनेशन ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। socialism प्राइवेट प्रॉपर्टी को एलिमिनेट करता है। प्राइवेट प्रॉपर्टी मतलब कैसे, जैसे capitalism में क्या होता है, इंडिविजुअल्स की अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है, वो खुद ओनर होते हैं प्रॉपर्टीज़ के। तो socialism इसको ख़त्म करना चाहता है। वो चाहता है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी होनी ही नहीं चाहिए किसी की। वो क्या चाहता है, प्राइवेट प्रॉपर्टी एलिमिनेट होनी चाहिए, केवल केवल गवर्नमेंट का ही सारी प्रॉपर्टी के ऊपर कंट्रोल होना चाहिए, गवर्नमेंट ही की ही सभी प्रॉपर्टी के ऊपर ओनरशिप होनी चाहिए, गवर्नमेंट ही स्कूल स्टैब्लिश करे, गवर्नमेंट ही हॉस्पिटल स्टैब्लिश करे, गवर्नमेंट ही सब काम करे, प्राइवेट इंडिविजुअल्स के पास कोई पावर नहीं होनी चाहिए, वो वहाँ पे काम करें, जो गवर्नमेंट ने राइट दिया वो करें वहाँ पे, लेकिन वो अपना एस्टैब्लिशमेंट नहीं खोल सकते। तो प्राइवेट ओनरशिप, प्राइवेट प्रॉपर्टी यहाँ पे खत्म हो जाती है, सारी प्रॉपर्टी गवर्नमेंट की पब्लिक प्रॉपर्टी मानी जाती है। अगला जो इसकी फीचर है वो है social ownership of material resources. Social ownership का मतलब क्या है, सोसाइटी की ओनरशिप, मतलब स्टेट की ओनरशिप। तो क्या होता है इसमें socialism में, स्टेट की ओनरशिप होती है रिसोर्सेज के ऊपर, जो रिसोर्सेज होते हैं, कच्चा माल है, खनिज है, जो भी है कच्चा माल, मटेरियल रिसोर्सेज जो है, उनके ऊपर स्टेट की, स्टेट की जो है वो कंट्रोल होता है, ओनरशिप होती है, किसी प्राइवेट इंडिविजुअल्स की ओनरशिप उनके ऊपर नहीं होती। आगे प्लान्ड इकोनॉमी। socialism की ये भी एक बड़ी विशेषता है कि इसमें इकोनॉमी को बिल्कुल प्लानिंग वे में चलाया जाता है, गवर्नमेंट प्रॉपर प्लान वे से इकोनॉमी को रन करती है। I hope आपको ये फीचर समझ आ गई होंगी। अब लास्ट हम देखेंगे कि socialism के मेरिट्स क्या हैं और demerits क्या हैं।
तो स्टूडेंट्स आप लास्ट में देखेंगे कि socialism के मेरिट्स क्या क्या हैं, डीमेरिट्स क्या क्या हैं। तो सबसे पहले अगर मैं मेरिट्स की बात करूं, मेरिट्स मतलब इसकी क्या क्या अच्छी अच्छी बातें हैं, क्या क्या इसमें अच्छा है, socialism किन किन चीज़ों को सपोर्ट करता है जो अच्छी चीज़ें हैं। सबसे पहले है it promotes the equitable distribution of wealth. तो socialism की सबसे पहली विशेषता ये है, मेरिट ये है, एडवांटेज ये है कि ये सोसाइटी में सभी लोगों में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो वेल्थ का, इसको प्रमोट करता है। कोई ज़्यादा अमीर ना हो, कोई ज़्यादा गरीब ना हो, सभी में इक्वली पैसा डिस्ट्रीब्यूट हो, इसके लिए इसकी सबसे पहले एडवांटेज ये है। दूसरी है ग्रेटर इकोनॉमिक एफिशिएंसी। जब गवर्नमेंट जब गवर्नमेंट इकोनॉमी में इफेक्टिव होगी, जब गवर्नमेंट अपने इस्टेब्लिशमेंट रखेगी, जब गवर्नमेंट ही इकोनॉमी को चलाएगी तो एफिशिएंसी तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, क्योंकि गवर्नमेंट को पता है हम सत्ता में हैं तो हम अच्छा काम करेंगे तभी सत्ता में रहेंगे, नहीं तो लोग हमें हटा देंगे, अगली बार इलेक्शन आएंगे तो लोग हमें हटा देंगे। तो गवर्नमेंट पूरा कोशिश करेगी कि इकोनॉमी में अच्छे से स्टेबिलिटी बने और एफिशिएंट इकोनॉमी हो। इसलिए socialism में जहाँ पे गवर्नमेंट ऊपर रहती है वहाँ पे एफिशिएंसी इकोनॉमी की ज़्यादा होती है, क्वालिटी के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाता। दूसरा पॉइंट आप ये लिखेंगे। तीसरा एडवांटेज है competition is eliminated. Competition eliminate होता है, हमें पता है गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट्स होती हैं, जो गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट्स देंगी आपको वो आपको परचेज करना पड़ेगा, आपके पास अल्टरनेटिव ऑप्शन नहीं होता है। कंपटीशन बेसिकली इंडस्ट्रीज में नहीं होता। इसका फ़ायदा क्या होता है बच्चों, जब कंपटीशन होता है ना तो कंपटीशन होने के कारण क्या होता है, क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया जाता है। अब मान लो मेरी भी इस्टेब्लिशमेंट है, एक और बंदे की, एक और बंदे की, चार कंपनीज हैं, मुझे पता है मुझे प्राइस कम करना है, तो ऑब्वियस सी बात है मैं क्वालिटी घटा दूंगा चीज़ों में ताकि प्राइस कम करूं। अब ऐसा तो है नहीं कि मैं सौ रुपये वाली चीज़ सत्तर रुपये में देके खुद लॉस कमाऊंगा, ऐसा तो कभी कोई करेगा नहीं। तो कंपटीशन जब होगा तो कंपटीशन की वजह से जीतने के लिए बंदा हर हथकंडे अपनाएगा, क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ कर देगा, पर कंपटीशन होता ही नहीं है। गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट्स है, जो वो बेचेगी वो लेना पड़ेगा, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे हम क्वालिटी के साथ। तो इससे क्या होगा, कंपटीशन एलिमिनेट होता है, ये किसकी बड़ी बड़ी अच्छी विशेषता है, और कंपटीशन एलिमिनेट होने से भी इकोनॉमी स्ट्रांग होती है। नेशनलाइजेशन ऑफ की इंडस्ट्रीज़, ये बड़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है कि सोशलाइजेशन में जो मेन मेन इंडस्ट्रीज़ हैं, की इंडस्ट्रीज़ हैं, महत्वपूर्ण इंडस्ट्रीज़ हैं, उनका नेशनलाइजेशन किया जाता है, राष्ट्रीयकरण किया जाता है, सरकार सेंटर के हाथ में सारे इस्टेब्लिशमेंट्स आ जाते हैं। आपको बता दूं इंडिया ने भी चौदह बैंकों का नेशनलाइजेशन किया था, फोर्टीन बैंक्स का, श्रीमती इंदिरा गांधी के दौरान जब वो प्राइम मिनिस्टर थी, जब फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट पास हुआ था और socialism वर्ड को हमारी प्रियम्बल में ऐड किया गया था, उसके बाद फोर्टीन बैंक नेशनलाइज हुए थे जो प्राइवेट से गवर्नमेंट के हाथ में आ गए थे। तो नेशनलाइजेशन की इंडस्ट्रीज़ का किया जाता है जिसका लोगों को बहुत फ़ायदा पहुंचता है और लाइफ सिक्योर हो जाती है लोगों की जो वहाँ पे जॉब करते हैं। Socialization looks after the interest of community as a whole. ये बड़ा महत्वपूर्ण है कि socialism क्या करता है, इंटरेस्ट ऑफ कम्युनिटी की एज ए होल की तरफ इंपॉर्टेंस देता है। socialism सोसाइटी कम्युनिटी के पूरे इंटरेस्ट को देखता है, किसी इंडिविजुअल के इंटरेस्ट को नहीं देखता।
capitalism में क्या होता है, एक बंदा अमीर है, इन्वेस्ट करेगा और अमीर बनेगा, और इन्वेस्ट करेगा और अमीर बनेगा, और इन्वेस्ट करेगा और अमीर बनेगा। पर socialism में ऐसा नहीं होता, सभी में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है वेल्थ का, सभी लोगों को इक्वल महत्व दिया जाता है। तो ये भी इसकी एक विशेषता है कि इसमें सभी के इंटरेस्ट को देखा जाता है, कम्युनिटी सोसाइटी के इंटरेस्ट को देखा जाता है। It replace selfish profit by the motive, sorry it replace, ये रिप्लेस करता है selfish profit motive by the service motive. मतलब socialism क्या करता है, प्रॉफिट मोटिव नहीं रखता अपना, सर्विस मोटिव अपना मेन रखता है। ऐसे तो जो बंदा इस्टेब्लिशमेंट इस्टेब्लिश करेगा, कंपनी खोलेगा, इंडस्ट्री खोलेगा, उसका पहला मोटिव होगा मुझे प्रॉफिट हो। पर socialism में ऐसा नहीं होता। गवर्नमेंट का मोटिव क्या होता है, सर्विस देना। प्रॉफिट होगा नहीं होगा बाद की बात है, पहले अच्छी क्वालिटी देना, अच्छी सर्विसेज देना। तो socialism क्या करता है, प्रॉफिट मोटिव को रिप्लेस कर देता है सर्विस मोटिव के साथ। I hope आपको समझ आ रहा होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दें। मेरे दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं, L L B, B L L B कर रहे हैं, क्लैट की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों हमारे अपने हम लोग खुद आपको पेड कोर्सेज भी देते हैं, जिसमें हम लोग जो जितने भी जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है, क्रिम-, क्रिमिनल लॉ है, सीआरपीसी है, एविडेंस है, या आईपीसी है, या हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ है, internationallaw है, हमारा प्रॉपर्टी लॉ है, हमारा बिजनेस लॉ है, कोई भी सब्जेक्ट्स है मतलब हम उनके पेड कोर्सेज देते हैं। पाँच छः घंटे में पूरा सिलेबस भी कवर करते हैं और लेंथी लेक्चर भी देते हैं, बीस पच्चीस घंटे में पूरा सिलेबस कवर करने वाले। अच्छे से पढ़ाते हैं आपको, तो आप वो लेक्चर्स भी हमारे परचेज कर सकते हैं। हमसे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट करके आप वो लेक्चर हमसे ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है nine eight one six four nine double two seven six, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। इसमें आप हमें नोट्स की डिमांड कर सकते हैं, इसमें हम आप हमसे लेक्चर की डिमांड कर सकते हैं, कोई ट्यूशन की डिमांड कर सकते हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं। सेवन्थ पॉइंट है, it prohibits the social security scheme. It provides, not prohibit, it provides. तो सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स को प्रोवाइड करता है socialism. सोसाइटी में लोगों को सिक्योरिटी प्रदान करता है, इनसिक्योर लाइफ नहीं होती। जो जॉब कर रहे हैं उनकी सिक्योरिटी होगी, उनको जॉब्स की सिक्योरिटी दी जाएगी, पेंशन की सिक्योरिटी दी जाएगी। socialism में ये सारे काम होते हैं बच्चों। socialism सोसाइटी के बेनिफिट की तरफ देखता है basically. Prevention for private monopoly, देखो प्राइवेट मोनोपोली को प्रिवेंट करता है socialism. प्राइवेट मोनोपोली मतलब मोनोपोली तो होती है पर गवर्नमेंट की होती है, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन होते ही नहीं है, उनको मोनोपोली स्टैब्लिश कर, करने का मौका नहीं मिलता। जब नहीं मिलता तो इसका फायदा ही है ना। प्राइवेट मोनोपोली में क्या होता है, जब मान लो एक ही बंदा है प्राइवेट, वो किसी चीज़ का मालिक है और कोई अल्टरनेटिव है ही नहीं, तो वो अपने तरीके से जो मर्जी करेगा। लेकिन ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। socialism में क्या होता है, प्राइवेट मोनोपोली जो है ख़त्म हो जाती है और गवर्नमेंट जो है वो काम करती है बेसिकली। आई होप आपको advantages समझ आ गई होंगे। अब disadvantages भी देख लेते हैं। सबसे पहला है लॉस ऑफ कंज्यूमर सॉवरेनिटी। ये बड़ा ही बहुत बड़ा ड्राबैक है, डिसएडवांटेज है socialism की, कंज्यूमर की सॉवरेनिटी खत्म हो जाती है। capitalism में क्या होता है, बहुत सारे लोग इस्टेब्लिशमेंट लेके बैठे हुए हैं, बहुत सारे लोग कंपनी खोल के बैठे हुए हैं, सेम चीज़ आप डिफरेंट कंपनी से ले सकते हो, तो कंज्यूमर के पास एक सॉवरेनिटी होती है, वो चाहे तो कंपेयर करके कोई मर्जी चीज़ ले ले। पर socialism में ऐसा नहीं होता। socialism में आपको जो चीज़ गवर्नमेंट देगी वही लेनी पड़ेगी, और एक दो इस्टेब्लिशमेंट होते हैं गवर्नमेंट के अंडर, मोनोपोली उन्हीं की होती है, कंपटीशन होता नहीं। कंज्यूमर को जो मिलेगा कंज्यूमर वही लेगा, उसकी जो सॉवरेनिटी है वो खत्म हो जाती है। तो ये भी ड्रॉबैक है। No freedom of occupation, freedom नहीं है आपके पास ऑक्यूपेशन की, जॉब की फ्रीडम आपके पास नहीं है। कैसे नहीं है, ध्यान सुनना मेरी बात। socialism में क्या होता है, जो गवर्नमेंट आपको जॉब देगी आपको करनी पड़ेगी। capitalism में क्या है, आप चाहे एडवोकेट बन जाओ, इंडस्ट्री स्टैब्लिश कर लो, आप कंपनी स्टैब्लिश कर लो, आपका इंटरेस्ट है कि आपने कोई फर्म बनानी है, आप फर्म बना लो, आपको पूरी लिबर्टी है। पर socialism में ऐसा नहीं होता, आप क्या करना चाहते हो आप खुद डिसाइड नहीं कर सकते। आप अगर मान लो इंजीनियर, आप मान लो कोई फर्म बनाना चाहते हो, आप नहीं बना पाओगे, गवर्नमेंट का कंट्रोल उस पर होगा, आप नहीं कर सकते। गवर्नमेंट करेगी, आप उसका मेंबर बन जाओ, वो अलग बात है। तो ये इसका ड्रॉबैक है। स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ, काफ़ी इकोनॉमिक ग्रोथ स्लो होती है। गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन बहुत ज़्यादा हो जाता है, गवर्नमेंट को ही सारा काम करना है, उसे सारी सर्विसेज देनी है, बर्डन बढ़ जाता है, इकोनॉमिक ग्रोथ स्लो हो जाती है इससे। लेस कंपटीशन, socialism में कंपटीशन बिल्कुल नहीं होता, आपको पता है कंपटीशन होता है, गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट ही होते हैं। जब कंपटीशन नहीं होता तो लोगों को इसका नुकसान होता है। जब कंपटीशन होगा तो लोगों को कम प्राइस में चीज़ें मिलेंगी। मान लो मेरी कंपनी है, इसकी कंपनी है, उसकी कंपनी है, मैं कम प्राइस कर दूंगा, वो और कम कर देगा, वो और कम कर देगा, बंदा देखेगा जहाँ प्राइस कम है वहाँ जाके चीज़ ले आएगा, लोगों को फ़ायदा मिल रहा है ना। यहाँ तो कंपटीशन होगा ही नहीं। जब कंपटीशन नहीं होगा, होगा ही नहीं कंपटीशन बिल्कुल भी, तो इसका नुकसान किसको होगा? लोगों को, बच्चों को, सॉरी लोगों को, सोसाइटी को, कि वो अपने वो चीज़ कम प्राइस पे नहीं ले पाएंगे, बार्गेनिंग नहीं कर पाएंगे। एब्सेंस ऑफ अल्टरनेटिव चॉइस, आपके पास किसी अल्टरनेटिव चॉइस का हमेशा एब्सेंस रहता है। जो कंज्यूमर है, जो हम लोग हैं सोसाइटी में, हमें गवर्नमेंट जो देगी हमें वही परचेज करना पड़ेगा, हमारे पास अल्टरनेटिव चॉइस नहीं है कोई अल्टरनेटिव हमारे पास मेथड नहीं है कि हम कुछ और भी परचेज कर लें जाके, क्योंकि कंपटीशन नहीं होता है तो अल्टरनेटिव चॉइस हमारी नहीं होती। अगर मान लो कोई टूथपेस्ट है, टूथपेस्ट आपको मान लो किसी एक कंपनी का मिल रहा है तो आपको वही लेना पड़ेगा। अभी क्या है, अभी कोलगेट का टूथपेस्ट भी मिलता है, पेप्सोडेंट का भी मिलता है, वेस्टीज का भी मिलता है, और भी एमवे कंपनी, बहुत से कंपनीज का मिलता है। आपके पास राइट है, जो सस्ता हो आप वो ले सकते हो, जो इफेक्टिव हो वो आप ले सकते हो। पर इसमें ऐसा नहीं होता, अल्टरनेटिव्स नहीं होते इसमें, एक दो चीज़ें होंगी वही आपको लेनी पड़ेंगी। तो ये इसका ड्रॉबैक है। It creates room for laziness. क्या करता है socialism? लोगों को सुस्त बना देता है। सुस्त क्यों बना देता है यार? आप देखो, capitalism में क्या होता है? capitalism में जो अमीर है वो और मेहनत करता है और अमीर बनता है। socialism बोलता है आप जितनी मर्जी मेहनत कर लो, आपकी इनकम इतनी ही रहेगी, इससे बढ़ नहीं सकती। जब इनकम आपकी बढ़ नहीं सकती, आप क्यों काम करोगे फिर? आप उतना ही काम करोगे ना। अगर तो आपको काम ज़्यादा करके प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा हो तो आप ज़्यादा काम करो, पर आपकी इनकम रहनी उतनी है, इक्वल रहनी है बाकियों के, तो आप क्यों मेहनत करोगे? आप लेजीनेस बन जाओगे। आप बोलोगे यार क्या फ़ायदा है काम कर कर, पैसा तो वही कमाना है जो कमाना है, तो क्यों ज़्यादा मेहनत की जाए। तो इससे socialism क्या करता है, लोगों को बड़ा सुस्त बना देता है काम करने के मामले में। It kills the initiative, ये इनिशिएटिव को किल्स करता है लोगों के, because individual can not increase their property. Individual की प्रॉपर्टी के ऊपर एक लिमिट होती है, उससे ज़्यादा वो बढ़ा नहीं सकते। जब प्रॉपर्टी ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते, इंडिविजुअल क्यों फिर आगे ज़्यादा मेहनत करेंगे, क्यों एफर्ट्स लगाएंगे? उनको पता है हम मेहनत करेंगे फ़ायदा उसका कुछ होगा नहीं। जब कुछ फ़ायदा नहीं होगा तो हमें क्या ज़रूरत है ज़्यादा मतलब खर्चा करने की। लेजीनेस, सुस्त रहते हैं बंदे, नॉर्मल काम करते हैं, तो इकोनॉमी बड़ी ज़्यादा स्लो हो जाती है उसकी ग्रोथ। तो ये एडवांटेज और डिसएडवांटेज है। अब बच्चों लास्ट में आपने कंक्लूजन लिखना है। कंक्लूजन में आपने जो भी अभी तक पढ़ाया मैंने, आप सारा लिख सकते हो मेन लाइनें कि socialism ये ये होता है, पर्टिकुलरली ये capitalism के अगेंस्ट आया हुआ है, इसमें गवर्नमेंट ज़्यादा इफेक्टिवली काम करती है, इकोनॉमी इसमें इसके कुछ एडवांटेज हैं, डिसएडवांटेज भी हैं, सभी की दो पहलू होते हैं सिक्के के, एडवांटेज डिसएडवांटेज, मेरिट डीमेरिट। तो यहाँ किसकी कुछ एक मेरिट डीमेरिट है। ऐसे करके आप इसको ख़त्म कर सकते हो। Thank you very much, keep supporting us, like the video also, thank you so much.